सच में अगर कंपनी प्रॉफिटेबल है तो डी I I को कुत्ते ने काटा है कि अपना माल बेचेगी वो? वो अपना माल भरेगी यार, साफ़ सीधी बात है। वो अपना माल पब्लिक को चिप के जा रही है ऊपर लेवल्स में, जहाँ उनको मौका मिल रहा है वो वहाँ से एग्जिट कर रहे हैं, उनको पता है इसका कोई फ्यूचर नहीं है। क्या करो, यहाँ का इसको बाय करो। अगर आपको तीन रुपये मिलता है स्टॉक तो आप तब इसमें बाय कर सकते हो। हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।
दोस्तों अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वो लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा ताकि आप हमारे नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ।
तो दोस्तों आ, बहुत सारे लोग आप लोग जो कमेंट करते हैं तो उसमें से मैं एक एक स्टॉक लेके वीडियो बना देता हूँ। तो एक क्वेश्चन पूछा है इन्होंने, अविनाश जी ने, 3i infotech इन्होंने बाई किया है। सबसे पहले तो मैं बोलना चाहूँगा, जो भाई ने लिखा है ना नीचे, बहुत बिल्कुल सही लिखा है कि नौ रुपये के लेवल में आपको किसने बोला बाय करने के लिए, और भी वो भी आपने दस हज़ार क्वान्टिटी बाय कर रखी है। अगर पेनी स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो ना मेरे भाई, तो अपनी कैपिटल का फाइव परसेंट या दो परसेंट ही इन्वेस्ट किया करो। कब समझोगे रिस्क को, समझो रिस्क को। मार्केट में एक, एक ही चीज़ काम करती है, वो है रिस्क। अगर आपको अपना रिस्क नहीं पता तो भाई मार्केट में पहले अपना रिस्क ढूंढो। ये कोई क्विक एंड रिच स्कीम नहीं है कि कल पैसा डाला आज करोड़पति बन गए, ऐसा नहीं होता है यहाँ पर, ठीक है। गलती कर दी है तो कल मार्केट खुलते ही एग्जिट कर लेना। और बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि ये स्टॉक जो 3i infotech है, 3i infotech news, और साथ में लोगों को लग रहा है कि ये बेस्ट पेनी स्टॉक हो सकता है फॉर 2021। तो भाई मैं बोलना चाहूँगा ये बेस्ट पेनी स्टॉक नहीं, ये मल्टी भिखारी बनाने वाला है आपको स्टॉक, मल्टी भिखारी, ठीक है।
दोस्तों टाइटल का जो नाम था उसके अकॉर्डिंग ये पूरा का पूरा क्लिकबेट वीडियो है। ये मल्टीबैगर स्टॉक नहीं होने वाला है, राइट। ये best penny stock for 2021 नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। तो हो सके तो इस वीडियो को इतना फैला दो ताकि कोई दूसरा बंदा ऐसी गलती ना करे।
देखो दोस्तों, मैंने इसके प्रॉफिट एंड लॉस देखे, मुझे उसमें कुछ काला दिखाई दिया है, मतलब समझो दाल में कुछ काला है। अब वो काला आपको नज़र आया नहीं आया, मुझे तो भाई कंकड़ नज़र आ गया दाल में। तो मैं बोलूँगा कि भाई अगर आपको स्टॉक को बाय करना था ना, तो दो या तीन रुपये के लेवल्स में बाय करते, स्पेकुलेट करते, हंड्रेड परसेंट की रिटर्न आती और एग्जिट कर देते। यही इसमें करना था। और इसमें ही जो बड़े प्लेयर है डी I Is और एफ I Is, उन्होंने यही किया है। आप लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न को देख लिया करो और उसके बेसिस में ट्रेड कर सकते हो आराम से। आपको अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न भी रीड करना नहीं आता, नहीं आता ना, तो पहले आप मार्केट का बेसिक जानो, ठीक है। ये देखो मैंने शेयर होल्डिंग पैटर्न खोल रखा है इसका, ये 3i infotech का है। आप इसमें मुझे बताओ आपको क्या नज़र आ रहा है। पहले तो इसमें, इसमें प्रमोटर नहीं है, चल छोड़ो उसको, राइट। अब आप देखो इसमें आपको दो चीज़ दिख रही होगी, एक डी I Is है, एक पब्लिक है, ठीक है। अब 2017 से 2017 से जो आपके डी आई आई से लगातार स्टॉक को बेच रहे, उन्होंने एक बार भी स्टॉक में बाय नहीं किया है। और सितंबर 2020 में भी देखो उन्होंने अपनी होल्डिंग बेची है, 26% की इनकी होल्डिंग रह गई है,
जो जून में
2020 में 32% थी। और बाय कौन कर रहा है? पब्लिक बस को बाय कर रही है, ठीक है। पब्लिक की होल्डिंग आप देख सकते हो बावन परसेंट से 73% हो गई। तो बात को समझो, जो स्टॉक की मूवमेंट अभी आई है इसमें, इसमें किसका पार्टिसिपेट है? सिर्फ इसमें पार्टिसिपेट सिर्फ पब्लिक का है। जब पब्लिक का पार्टिसिपेशन होगा तो वो मूव रहने वाली है, घंटा रहने वाली है, वो मूव नीचे गिरेगी। क्योंकि देखो ना, माल कौन इसमें बाय कर रहा है, पब्लिक बाय कर रही है। आपके सामने रिजल्ट है, सितंबर का दिखाया है, अभी दिसंबर क्वार्टर के, इसके वो नहीं आया, डेटा नहीं आया। जब आ जाएगा तब हमें पता चलेगा कि हमें इसमें स्टॉक में क्या करना है। लेकिन सितंबर तक तो इसमें पिक्चर क्लियर थी कि भाई जो स्टॉक में मूव आने वाली है या आई भी थी, आप बोल सकते हो एक तरह की न्यूज़ के बेसिस में चलाया गया था कि इसको यहाँ से प्रोजेक्ट मिलने वाला है, वहाँ से प्रोजेक्ट मिलने वाला है, अलाना होने वाला है, फलाना होने वाला है, ठीक है। ये अभी तक अप्रूव नहीं हुई है, इनकी ये न्यूज़ है, ठीक है। तो र्यूमर्स के वजह से इस स्टॉक में इतनी बड़ी मूवमेंट देखने को मिली है। और अगर ये र्यूमर्स बहुत तगड़ी थी, ठीक है, अगर ये र्यूमर्स बहुत तगड़ी थी कि इसको सच में ये कंपनी का बहुत से प्रॉफिट आने वाले, कंपनी लाखों करोड़ों का बिजनेस करने वाली है, तो भाई डी आई इसको क्या पागल कुत्ते ने काटा है? अपनी होल्डिंग जो है वो आपको बेच के चली जाएगी, पागल कुत्ते ने काटा है क्या इनको? पब्लिक डी आई आई से ज़्यादा स्मार्ट हो गई क्या? कभी नहीं हो सकता सर, वो कभी नहीं हो सकता। यहाँ पर आपको फंसाया गया है। अगर आप इसका चार्ट देखोगे ना, 2008 और 9 पे सेम हुआ था। ये 2008 और 9 में स्टॉक 30 रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, 30 रुपये से स्टॉक ना 115 रुपये तक गया था। और इसमें भी क्या हुआ होगा बता रहा हूँ आपको। मैंने तो इसकी 10 साल की शेयर होल्डिंग पैटर्न मुझे कहीं मिला नहीं, आप ढूंढो अगर आपको मिलता है 10 साल का शेयर होल्डिंग पैटर्न, ठीक है। उसमें भी बिल्कुल यही हुआ होगा, जब हम मूव आई थी तो आप लोग पब्लिक को वहाँ फंसाया गया होगा एक सौ दस रुपये और एक सौ पंद्रह रुपये के लेवल्स में,
वहाँ पर भी मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि वहाँ पर भी डी I I ने अपना माल बेचा होगा पब्लिक को, पक्का। आप ढूंढो अगर आपको कहीं मिलता है शेयर होल्डिंग पैटर्न दस साल का। और कंपनी के बुक्स में अगर आप प्रॉफिट देखोगे ना तो आप चौंक जाओगे कि इन्होंने भाई कितना बड़ा मैनिपुलेशन किया है।
ठीक है। लगातार 3 साल से कंपनी, ये देखो, ये कंपनी 3 साल से लगातार प्रॉफिट शो कर रही है। अगर कंपनी लगातार 3 साल से प्रॉफिट शो कर रही है बुक में, तो आ, ये जो डी I I's है इनको क्या ये प्रॉफिट नज़र नहीं आ रहे क्या भाई? इनको ये प्रॉफिट नज़र नहीं आते? सोचो ना बात को भाई, अगर इन कंपनी को प्रॉफिट सच में प्रॉफिट हो रहे हैं तो ये, ये डी I I's क्यों बेच रहे हैं माल अपना, और पब्लिक क्यों माल बाय करने में लगी है? उसका सिंपल रीजन ये है कि इसके जो प्रॉफिट अगर आप
तरीके से चेक करोगे ना मेरे भाई, दाल में कूड़ा नहीं, पूरी दाल ही काली है इसकी तो।
क्यों, अब आप देखो जरा, मैं आपको दिखाता हूँ। देखो ये यहाँ पर 3 साल 4 साल का प्रॉफिट आया इसको, ठीक है। इसके दौ-, इस पीरियड के दौरान ये तीन साल का जब प्रॉफिट आया इसको, इसका प्राइस ना ऑलमोस्ट दो या तीन गुना हो गया था रॉकेट्स का, ठीक है। और दोबारा से कंपनी देखते हो बारह में दोबारा लॉस में आ गई। ऐसा कुछ पॉसिबल ही नहीं है कि यार कंपनी लगातार तीन साल से प्रॉफिटेबल है, ठीक है, और फिर उसके बाद अचानक से उसको दोबारा लॉस आने लग गया। खुद सोचो कि लॉस क्यों हो रहे हैं इनको इतने। इसका रीज़न ये है दोस्तों, अगर आप इसके एक्सपेंसेस जाके चेक करोगे ना, एक्सपेंसेस, इस एक्सपेंसेस टैब है जो, इसमें क्लिक करना, ठीक है, इस एक्सपेंसिव टैब में उसके अंदर ना पूरे की पूरी दाल ही जली हुई है। आप अगर देखोगे ना, फालतू के इन्होंने जब मर्जी चाहे तो मार्जिनल कॉस्ट है, मार्जिनल कॉस्ट को बढ़ा दिया, घटा दिया, ठीक है, कभी किसी साल बढ़ा दिया, किसी साल घटा, घटा दिया, और किसी साल क्या होता है, एक्स्ट्रा जो कॉस्ट होती है, एक्स्ट्रा एक्सपेंसेस होते हैं, उसको ऊपर कर दिया, कभी नीचे कर दिया, और कभी इंप्लॉय कॉस्ट घटा दी, कभी बढ़ा दी। समझ पा रहे हो, पूरा मैनिपुलेशन किया है ताकि कि ताकि बुक्स में प्रॉफिट आ सके, ठीक है। और ये जो दो हज़ार सत्रह है, यहाँ पर भी बिल्कुल यही किया, यही दिखाया गया है कि हाँ कंपनी को प्रॉफिट हो रहा है, लेकिन ये प्रॉफिट बिल्कुल आप बोल सकते हो छलावा किया गया, पूरा दिखाया, दिखाया गया है कि हाँ सच में कि इसको प्रॉफिट हो रहे हैं, लेकिन अंदर तो साला कुछ और ही चल रहा था, ठीक है। तो भाई इसमें टोटली आपके साथ ना पूरा खेल खेला गया है और आप उस खेल में फंस चुके हो। अब आप लोगों ने मेरे ख्याल से इसको बाय तो कर लिया है नौ नौ रुपये आठ आठ रुपयों में, ठीक है। यही आप गलती करते हो। आप सिंपल इसका शेयरहोल्डिंग पैटर्न देख लो यार, इसमें डी आई आई साला पूरा एग्जिट कर रहे हैं, तो क्यों कर रहे होंगे सोचो ना थोड़ा, थोड़ा तो सोचो। अगर आपने इसको बाय भी किया है तो आप कभी भी अपना पूरा कैपिटल इन्वेस्ट मत करो, आप थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, हज़ार दो हज़ार रुपये लगा के छोड़ दो। अगर बढ़ना होगा तो बढ़ जाएगा, नहीं बढ़ना होगा तो नहीं बढ़ेगा। तो आप इस तरीके से कुछ समझो। आप खुद देखो यार, इसमें पूरी पब्लिक फंसी पड़ी है। चार्ट में आपको दिखाता हूँ क्या खेला गया है, चार्ट में आपको क्या दिख रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर ब्रेकआउट ब्रेकआउट दिया है, लेकिन अब एक क्वेश्चन है कि ये स्टॉक क्या यहाँ सस्टेन कर पाएगा इस महीने? अगर इस महीने ये स्टॉक इसके ऊपर ही सस्टेन करता है, इसके ऊपर ही सस्टेन करता है तो भाई ठीक ठाक है, उसकी फिर आप होल्ड कर लेना। लेकिन अगर इसने अपना ये इसी कैंडल का लो तोड़ दिया, तो जनवरी का कैंडल है, मंथली कैंडल खोला मैंने जनवरी का ये, अगर इसने ये लो तोड़ दिया तो आप अपनी पोजीशन इसमें स्क्वायर अप कर सकते हो। जो सात रुपये का लो होगा मेरे ख्याल से चेक कर लेना जनवरी का क्या लो है। अगर ये लो टूट जाता है तो आप अपनी पोजीशन स्क्वायर अप कर लेना इसमें, इसका कोई फ्यूचर नहीं है मेरे हिसाब से, ठीक है। अगर आपको गैम्बल करना है स्टॉक में तो आप क्या करो, यहाँ का इसको बाय करो। अगर आपको तीन रुपये मिलता है स्टॉक तो आप तब इसमें बाय कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको गैम्बल खेलना ही है तो तीन रुपये में गैम्बल खेलो और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मत करना, इसमें आप फंस सकते हो। जैसे थोड़ा समझो बात को, ठीक है। आप देख सकते हो ये एक, एक रजिस्टेंस है, ये रजिस्टेंस देखो क्लियर रजिस्टेंस लेके नीचे गिर रहा है स्टॉक, तो इसको अगर ऊपर जाना होता तो ये तोड़ देता प्राइस, लेकिन तोड़ नहीं पाया, ठीक है। अब यह उसको नीचे गिर के नीचे आ रहा है, अब ये लोअर सर्किट में स्टॉक आ रहा है तो डेफिनेटली यहाँ का अगर सपोर्ट लेता है ये तीन रुपये चार रुपये के आसपास तो वहाँ बाय कर सकते हो। मेरे हिसाब से भाई इसका कोई फ्यूचर नहीं है। अगर आपको तब भी स्टॉक अच्छा लगता है तो आप होल्ड करो भाई, आपकी मर्जी, ठीक है। आप अपनी रिसर्च भी नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हो। मेरे हिसाब से स्टॉक मेरे हिसाब से बेकार है भाई, एक बार प्रॉफिट मेरे हिसाब से बहुत बेकार है, प्रॉफिट में मैनिपुलेशन किया गया है, साफ दिख, दिख रहा है।
शेयर पैटर्न में डीआईएस अपना स्टॉक माल क्यों बेचेंगे? अगर कंपनी के प्रॉफिटेबल, सच में अगर कंपनी प्रॉफिटेबल है तो डीआईएस को कुत्ते ने काटा है कि अपना माल बेचेगी वो? वो अपना माल भरेगी यार, साफ सीधी बात है। वो अपना माल पब्लिक को छिप के जा रही है ऊपर लेवल्स में, जहाँ उनको मौका मिल रहा है वो वहाँ से एग्जिट कर रहे हैं। उनको पता है इसका कोई फ्यूचर नहीं है, इसलिए तो एग्जिट कर रहे हैं। मेरे हिसाब से अगर आपको 2 या 3 रुपये मिलता है स्टॉक तो बाय कर लेना। अभी इस स्टॉक से आप एग्जिट ही कर लो मेरे हिसाब से तो भाई। बाकी आप अपनी रिसर्च में कुछ ऐड कर सकते हो, कोई सुझाव होगा नीचे कमेंट कर दो, मैं रिप्लाई कर दूंगा।